आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत दोस्तों मैं सीवम अपने यूरुप चैनल टेक्निकल सीवम पर स्वागत करता हूँ दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि Android फोन के अंदर जब आप Home Screen Settings को Open करते हो वहां पर आपको देखने को मिल जाता है Apps Vault Settings आपको एक देखने को मिल जाती है इस सेटिंग को On करने से क्या होता है और इस सेटिंग को यहां से On करने से और Off करने से क्या होता है वही मैं आपको पूरा डीटेल में बताने वाला हूँ कि आखिरकार इस सेटिंग से आपके Home Screen प पसंद आये वीडियो को लाइक जैनल पर पहले को सब्सक्राइब पर कि यहां पर देखने को मिलता है IF walter setting अगर आप इसे disable कर देते हो तो क्या होता है और इससे यहां से enable कर सकते हो तो क्या होता है सबसे पहले मैं आपको बताइटा हूं कि इसे enable करने से क्या होता है अपने mobile phone की home screen पर आपको आजाना है जैसे आप यहां से कट कर देते हैं आपका home screen आपको देखने को मिल रहा होगा अब यहां पर मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार vault app से क्या होता था तो आपको यहां पर करना क्या है इस लग आपको फिर से स्क्रोल करना है यहां पर आपका जो जितना यह process देखने को मिल रहा है यहां से आप जितना सारा आप shortcut कुछ को यूज कर सकते हो जैसा यहां पर आपको किरकेट भी देखने को मिलता रहता है कलेंडर भी देखने को मिलता रहता है आपका इस्टेप भी देखने को मिलता रहता है तो इसी को कहते हैं आपको एप वोल्ड सेटिंग इसी को कहते हैं अगर आप उस सेटिंग को ये डि setting को open करने के बाद मैं यहां से home screen पर click करता हूं यहां से देखना को मिलता है app world आपको इस पर click करना और यह setting आपको यहां पर turn off हो जाएगी तो वहां पर आप किसी भी यहां पर किसी भी application किसी भी news को किसी भी Prounirmator को आप सोट कर तरीके से यूज नहीं कर सकते हैं जैसे मैं आपको दिखायता हूँ कि मैं यहां से स्क्रोल करता हूँ फिर से मैं स्क्रोल करता हूँ यहां पे आपको कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा होगा जैसे यहां पे आपको देखने को मिल रहा था तो आएसे तो अपने mobile phone के अंदर इस setting को use कर सकते हो और इस setting को अपने हिसाब से manage कर सकते हो हमें on करना चाहिए या नहीं करना चाहिए off रखना चाहिए तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से और अपने मन से आप इसे use कर सकते हो तो मिलते हैं next video में इस video के लिए इतना ही बस इस वीडियो में मैंने आपको यही बताया कि आखिरकार इस सेटिंग को कैसे योज करते हैं और इस सेटिंग से क्या परिवर्थन पड़ता है तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वाद